नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। वैकेंसी न्यूज़ अपडेट लेकर एक बार फिर उपस्थित हूँ। वैकेंसी सेल की है, steel authority of India limited की। बात कर रहे हैं अलग अलग यूनिट के लिए हमेशा वैकेंसी निकालते हैं। अभी कुछ दिन पहले भी बोकारो के लिए वैकेंसी थी और ये भी बोकारो के लिए भी है, plus Jharkhand special mining groups है उनके लिए भी है, यानी दो यूनिट की वैकेंसी है एक साथ। पूरी डिटेल से बात करेंगे, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या रखी गई है, किस तरह के अदर क्राइटेरियाज मांगे गए हैं क्वालिफिकेशन के साथ में, साथ ही सिलेक्शन की प्रोसेस कैसी होगी, सिलेबस कैसा होगा, एग्जाम का पैटर्न कैसा होगा, फॉर्म की फीस कैसी कितनी होगी और एग्जाम सेंटर कहाँ होंगे, उसी पर बात करेंगे। पूरा कंप्लीट वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। हम इसी तरह का अपडेट, कंटेंट और न्यूज़ नोटिफिकेशन इस चैनल पर आपको प्रोवाइड करवाते हैं। आइए वैकेंसी पर एक नज़र डालते हैं। देखो, वैसे तो मैं पहले भी कई बार बोलता आया हूँ, सेल वाले अलग अलग वैकेंसी करते हैं, एक साथ कर दें तो बहुत बच्चों का भला हो जाए, क्योंकि बहुत संख्या में सीट एक साथ आ जाए। किसके लिए है? सेल की वैकेंसी है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भारत सरकार का एंटरप्राइजेज है, पीएसयू बोल दो, public sector undertaking, Bokaro steel plant Jharkhand की इसमें वैकेंसी है। ठीक है, एग्जीक्यूटिव और नॉन एग्जीक्यूटिव दोनों के लिए है। नोटिफिकेशन 15 मार्च 2024 का है। ठीक, ऑनलाइन एप्लीकेशन अभी स्टार्ट नहीं हुआ है, बहुत वक्त है और उसकी लास्ट डेट और उसमें भी बहुत सारा समय आपके पास है। देखिए, सबसे पहले तो अगर मैं आपको इसकी एग्जीक्यूटिव पोस्ट के अलावा हम बात करें, हमारे लिए जो डिप्लोमा आईटीआई वाले बच्चे होते हैं उनके हिसाब से, तो बोकारो स्टील प्लांट बोकारो के लिए ये वैकेंसी है, ऑपरेटर कम टेक्नीशियन बॉयलर और अटेंडेंट कम टेक्नीशियन बॉयलर। ठीक है, तो जो ऑपरेटर वाला होता है इसमें तो बॉयलर में डिप्लोमा मांगा गया है, यानी बॉयलर में डिप्लोमा होना चाहिए और यहाँ पर बॉयलर में आईटीआई होना चाहिए। ठीक है, एसीटी और ओसीटी, ऑपरेटर डिप्लोमा वाला और अटेंडेड कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग या टेक्नीशियन बोल दो, ये होते हैं आईटीआई वाले। तो इसमें कितनी कितनी सीटें हैं, तो देखो टोटल आठ सीटें डिप्लोमा वालों के लिए है और बारह सीटें बॉयलर अटेंडेड या बॉयलर टेक्नीशियन की है जो कि आईटीआई वाले हैं। उसके बाद में ये एज पर रिजर्वेशन क्राइटेरिया आप देख सकते हैं, तीन छः अनरिजर्व की है, एक एक दोनों में एससी की है, दो और तीन एसटी की है और एक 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 ईडब्ल्यूएस और ओबीसी की है, डिप्लोमा और आईटीआई दोनों के लिए। बात करते हैं आईटीआईज़ की जो अलग से और वैकेंसी है जो कि झारखंड माइनिंग ग्रुप्स के लिए है उनमें, तो यहाँ पर अटेंडेड कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग के नाम से है और इसमें टोटल 34 सीटें हैं, ठीक है ना। यहाँ पर अलग अलग वैकेंसी है, इसमें फिटर वाले भी होंगे, आईटीआई वाले, Electrician वाले भी होंगे। तो यहाँ पर टोटल आपके लिए अटेंडेड कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग के नाम से है वो 34 यानी 34 सीटें हैं। 16 अनरिजर्व की है और 8 ओबीसी की है, ठीक है ना। ईडब्ल्यूएस और सॉरी 8 एसटी की है, ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए तीन तीन सीटें और एससी के लिए यहाँ पर 4 सीट है। यहाँ रिजर्वेशन कौन सा है, पहले थोड़ा सा वो क्लेरिफिकेशन दे दूँ। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है यानी भारत सरकार का है, इसलिए अगर आप सेंट्रल गवर्नमेंट में ओबीसी में आते हैं तो आपको यहाँ ओबीसी का बेनिफिट मिलेगा। यदि आप सेंट्रल गवर्नमेंट में एसटी में आते हैं तो आपको एसटी का बेनिफिट मिलेगा। यानी यहाँ पर कोई अदर स्टेट या वो स्टेट वाली बात नहीं है, ये केंद्र सरकार का पीएसयू है, भारत सरकार के नियम लागू होंगे। जो भी as per rule government of India है वो रूल यहाँ पर लागू होंगे, ठीक है। क्वालिफिकेशन और एज क्राइटेरिया क्या है, आ जाइए उस पर एक नज़र डालते हैं। तो देखो टेक्नीशियन ये रहा जी, बहुत एक तरह से लेवल वाला ही क्राइटेरिया है जो हमेशा देते आए हैं। 18 से लेकर 28 वर्ष तक की एज रखी है और ये मैं कई बार बता चुका हूँ कि नोटिफिकेशन में जो दिया जाता है वो हमेशा ओपन कैटेगरी के लिए होता है, यानी अनरिजर्व का होता है। तो रिजर्व कैटेगरी वाले बच्चे एज पर रिजर्वेशन इसमें अपनी छूट और जोड़ लें। जैसे ओबीसी वाले बच्चों को 3 साल की छूट मिलती है, यानी ओबीसी में बच्चा 18 से लेकर 31 साल की एज तक भर सकेगा। एससी और एसटी में 5 साल का रिलैक्सेशन मिलेगा एज पर रिजर्वेशन, तो 28 और 5 आप जोड़ सकते हैं, 33 साल तक की एज का बेनिफिट आपको यहाँ पर मिल जाएगा। माय डियर, क्राइटेरिया हल्का सा टेढ़ा है। मुझे लगता है झारखंड, ओडिशा और वेस्ट बंगाल के अलावा जितने भी बच्चे हैं अब यहाँ से वो बाहर हो जाएंगे। क्यों बाहर हो जाएंगे? क्योंकि उन बच्चों के लिए चीज़ वो हो गई, एक हिंदी में मुहावरा या कहावत है ना कि ना नौमन तेल होगा ना राधा नाचेगी। तो यहाँ पर इन्होंने कहा है मैट्रिकुलेशन होना चाहिए, सबके पास है, आईटीआई होना चाहिए, सबके पास है, ठीक है। लेकिन यहाँ देखो एंड इसके अलावा अप्रेंटिसशिप होनी चाहिए, ठीक है, कोई बात नहीं, बहुत सारे बच्चों के पास 1 साल की अप्रेंटिसशिप है, लेकिन कहाँ से? आयरन और माइन, लोहे अयस्क के जो माइंस होते हैं, खाद्यान्न होते हैं, वहाँ से, या फिर इंटीग्रेटेड स्टील प्लांट से आपने कर रखी हो तो। अब देखो भाई, माइनिंग या तो झारखंड में है या वेस्ट बंगाल में है या उड़ीसा में है, अब राजस्थान में तो माइनिंग है नहीं, तो वो बच्चे कैसे भरेंगे? यहीं से अप्रेंटिसशिप की भी होनी चाहिए आपने, मतलब माइंस से अप्रेंटिसशिप है तो भर सकेंगे आप।
यानी आपने जैसे किसी ने थर्मल पावर प्लांट से अप्रेंटिसशिप कर रखी हो, किसी ने रेलवे से अप्रेंटिसशिप कर रखी हो, तो उनको एलिजिबल यहाँ पर नहीं माना गया है। तो वैसे तो देखो माइनिंग ही है, लेकिन आईटीआई पर्याप्त है। अभी पता नहीं भर्तियों में क्या नियम निकाला है। एक तो हर वैकेंसी में एक्सपीरियंस मांगते हैं। मैं एक दिन पहले एक बच्चे का कमेंट पढ़ रहा था, मुझे वो बहुत सही लगा। उस बच्चे का कमेंट था कि इनको जॉब के लिए एक्सपीरियंस चाहिए, लेकिन जॉब के लिए एक्सपीरियंस तो हम तब देंगे ना जब एक्सपीरियंस के लिए कोई जॉब हो, यानी कोई तो ऐसी नौकरी हो जहां बिना एक्सपीरियंस के लिया जाए, ताकि बच्चा वहां लग गया और अब अपना एक्सपीरियंस दे रहा है। तो आजकल ये इस तरह के क्राइटेरियाज रखते हैं। मुझे लगता है बहुत सारे बच्चे यहाँ बाहर हो जाएंगे। और ये थोड़ा सा फिजिकल क्राइटेरिया है, ज़्यादा नहीं है। 155 सेंटीमीटर की हाइट, 45 किलो का वजन, और ये लगभग सब बच्चों के पास होता है, तो इसमें कोई वो बड़ी चीज़ है नहीं। सिलेक्शन क्राइटेरिया किस तरह का है, तो एक सीबीटी एग्ज़ाम होगा, मेरिट बनेगी और उसके बाद में स्किल टेस्ट होगा। दो साल का ट्रेनिंग पीरियड भी रहेगा और ट्रेनिंग पीरियड के बाद में आईटीआई वाले बच्चों को पच्चीस हज़ार सत्तर रुपये वाला पे स्केल मिल जाएगा। ट्रेनिंग के दौरान थोड़ा कम पैसा मिलेगा, पहले साल में लगभग तेरह हज़ार और दूसरे साल में लगभग पंद्रह हज़ार। दो साल की ट्रेनिंग है, तेरह हज़ार और पंद्रह हज़ार रुपये मिलेगी। वो ये है, बेरोज़गारी से तो अच्छा ही है, है ना भाई। कोई नौकरी नहीं है आपके पास और आप अपनी स्टेट से बिलोंग करते हैं तो यही है ना, बारह हज़ार नौ सौ और पंद्रह हज़ार, तो तेरह और पंद्रह हज़ार हो गए। प्रोबेशन के दौरान मिलेंगे और उसके बाद में आपको जो है वो रेगुलर कर देंगे, पच्चीस हज़ार रुपये वाला पे स्केल आपको दे देंगे। एग्ज़ाम के लिए अच्छा सो फीस की बात कर लेते हैं। हाँ, फीस में थोड़ा थोड़ा ठीक है, ये एस वन ग्रेड आपकी होगी तो इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। तीन सौ रुपये देने हैं जनरल, ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी वालों को, और रिजर्व कैटेगरी वालों को सौ रुपये की फ़ीस देनी है। ये कोई ज़्यादा परेशान नहीं करते हैं, मुझे ठीक ठाक लगा है ना। तो तीन सौ रुपये की फॉर्म फीस दे करके तो बच्चा भर देगा फॉर्म, क्या दिक्कत है। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करूं, घूम फिर के वही पांच टॉपिक आते हैं, हमेशा बताता आया हूँ, वही पांच पढ़ लो। कौन कौन से है, टेक्निकल अपना ट्रेड का पढ़ो, जनरल अवेयरनेस पढ़ो, रीजनिंग पढ़ो, मैथ पढ़ो, उसके बाद में इंग्लिश और हिंदी सब्जेक्ट पढ़ लो। तो देखो ये रहा अटेंडेंट कम टेक्नीशियन, नब्बे मिनट का समय मिलेगा, ठीक है। वन फोर्थ नेगेटिव मार्किंग भी रहेगी, चार टोटल आपके यहाँ पर सिलेबस रहेंगे, ठीक है ना। क्वेश्चन किसके कितने आएंगे वो अभी इन्होंने नहीं बताया, हालांकि हमने आपको बता दिया है। हमारे ऐप में पूरी इस परीक्षा पैटर्न पर आधारित टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, आप उस टेस्ट सीरीज को ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, हमारा ऐप डाउनलोड कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए। क्वेश्चन हिंदी इंग्लिश दोनों भाषाओं में, पेपर में भी हिंदी इंग्लिश दोनों भाषा में आएगा, हमने भी आपको दोनों भाषा में दिया है, तो मेहनत कीजिएगा। वर्बल एबिलिटी, वर्बल एबिलिटी होता है इंग्लिश और हिंदी, तो उनके क्वेश्चंस आएंगे, ग्राफ आएंगे, नीचे क्वेश्चंस देंगे। जनरल नॉलेज, सामान्य ज्ञान, लॉजिकल रीजनिंग, तार्किक क्षमता जिसे बोलते हो, बौद्धिक क्षमता बोल दो। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, मात्रात्मक जिसे आप बोलते हो मैथ बोलते हैं शॉर्ट भाषा में, और डोमेन नॉलेज यानी अपने पर्टिकुलर सब्जेक्ट का, तो ये रहने वाला है और इंग्लिश हिंदी दोनों में होगा। ठीक है, तो इतनी ही है जानकारी। बाकी और किसी जानकारी के लिए आप ये पूरा PDF नोटिफिकेशन पढ़ें, उसके बाद ही फॉर्म अप्लाई करें। अभी के लिए बस इतना ही अपडेट था। इस वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे, चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, ये वीडियो अपने दोस्तों तक ज़रूर पहुंचाइए। बहुत बहुत धन्यवाद।